विधायकों की खरीद फरोख्त मामले में ED ने कांग्रेस के तीन विधायकों इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन विक्सल कोंगाड़ी को दूसरी बार समन भेजा। जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी को 6 फरवरी, खिजरी विधायक राजेश कश्यप को 7 फरवरी और कोलेबिरा विधायक विक्सल को 8 फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। मामले पर विक्सल कोंगाड़ी ने कहा है कि अगर उन पर संदेह उठा तो जांच होनी चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। उन्होंने कहा कि समन में बैंक डिटेल मांगा गया है जिसकी तैयारी कर ली गई है। कोंगाड़ी ने कहा कि वो ED को पूरा सहयोग करेंगे और इससे पहले तीन विधायकों को 13, 16, 17 जनवरी को पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन तीनों नहीं पहुंचे। तीनों विधायकों ने वकील के माध्यम से दो-दो हफ्ते का समय मांगा था। विधायकों को 30 जुलाई 2022 को उनचास लाख रुपए कैश के साथ बंगाल पुलिस ने गिरफ्तार किया था।
ED की कार्रवाई जारी है। ऐसे में विक्सल कोंगाड़ी जो कि कोलेबिरा विधायक हैं, उन्हें भी ED ने समन जारी
ये भाई अपना खुद का सुपरमार्केट बना के महीने का 10 लाख कमा रहे हैं। हाँ, सिर्फ पैसे वाले नहीं, आप भी कर सकते हैं। फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
किया है। हमारे साथ खुद बातचीत करने के लिए विक्सल जी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। विक्सल जी, समन दोबारा जारी हुआ है, 8 फरवरी को संभवतः आपको ED के दफ्तर बुलाया गया है। क्या कुछ तैयारी है वहां जाने को लेकर और इस बार जा रहे हैं?
निश्चित तौर पर अखबारों से, मीडिया के माध्यम से पता चला था कि 17 तारीख को मेरा पहला समन का डेट है, पर मेरे पास किसी प्रकार का कोई ना मेल में था और ना ही लिखित था, क्योंकि मेल जिस फ़ोन में है मेरा वो जब्त है। तो और मुझे 14 तारीख को चिट्ठी मिली आवास पे। जब मैं कार्यक्रम से शाम को लौटा तो हमारे घर के सदस्यों ने मुझे वह चिट्ठी दिया। और चूँकि सैटरडे था, 14-15 संडे था, 16 को मैंने कुछ दस्तावेज निकाला। चूँकि समन में स्पष्ट तौर से लिखा हुआ है कि आप अपना बैंक डिटेल्स, पत्नी का बैंक डिटेल्स और बच्चों का बैंक डिटेल्स लेते आइएगा।
हम्म,
चूँकि बिना डिटेल्स के लेके जाना <laughs> उचित नहीं समझा और मंडे को मैंने प्रयास किया तो कुछ बैंक डिटेल्स निकला और फिर 16 था और 17 को तो निकलता नहीं, इसलिए मैंने वक्त ले लिया।
हम्म, हम्म, इसलिए वक्त आपने ले लिया था। हम्म।
और हालांकि अभी भी मेरे पास 8 अखबार के माध्यम से पता चला है, लेकिन तैयारी है, बैंक डिटेल्स और जो भी दस्तावेज का मांग किया गया है वो सारी चीज़ तैयारियां हैं और मुझे जैसे ही मिल जाएगा, अभी तो अखबार से पता चला है, जैसे ही मेरे पास चिट्ठी आ जाएगा मैं 8 तारीख को निश्चित तौर से जाऊंगा और सहयोग करूंगा ED को।
दादा, एक अहम सवाल ये हो जाता है कि आप सहयोग की तो बात कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, बावजूद इतना बड़ा एलिगेशन लगना, ये किस तरीके से देखते हैं?
ये कुछ गलत फहमियों का नतीजा है, क्योंकि जिस तरह से परिस्थितियां थी, अफवाहें उड़ रही थी कि सरकार को गिराने का षड्यंत्र रच रहा है, खरीद फरोख्त हो रहा है, ये सिर्फ अफवाहें थी। और जब अफवाहें प्रबलवान होते हैं तो एक सरकार और पार्टी में एक चिंता का विषय था कि कैसे इस प्रकरण को रोका जाए। और गलतफहमी में कहें या भ्रमित किया गया, उस आधार पर ये सारी चीज़ें हुई हैं। इसके लिए मेरे तरफ से ना कोई सरकार पर कहना है और ना ही पार्टी को, चूँकि यह कार्रवाई सरकार के हित में और पार्टी के हित में अनिवार्य मुझे भी महसूस हुआ। बस अब कोर्ट का भी स्पष्ट तौर से अपना जमानत का ऑर्डर में उन्होंने कहा है कि कोई साक्ष्य नहीं है, तो इस तरह का घटना होता है। हम लोग के तरफ से सहयोग रहेगा और कोर्ट पर भी भरोसा है, न्यायालय पर भरोसा है।
बिल्कुल, ये थे विक्सल कोंगाड़ी। इन्होंने साफ तौर पर बताया कि जो आरोप लगे हैं इन पर वो निराधार हैं और ये भी चाहते हैं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। कैमरा पर्सन राहुल दीक्षित के साथ कामरान जलीली, जी मीडिया, सिमडेगा।
ये भाई अपना खुद का सुपरमार्केट बना के महीने का 10 लाख कमा रहे हैं। हाँ, सिर्फ पैसे वाले नहीं, आप भी कर सकते हैं। फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।